हे दोस्तो राहूल एक बहुत अच्छे शेफ थे जिने खाना बनाने का बहुत शौक था उनकी बनाई हर डिश लोगों को बहुत पसंद आती थी इसलिए उनका सपना भी था कि वो एक बहुत बड़े शेफ बने अब इस अपना पूरा करने के पहले उनने ये सोचा कि वो कही ऐस शेफ जॉब करे सो जॉब सर्च करने पर उन्हें वर्ल्ड्स बिगस्ट फ्रेंचाईज मैं इंटर्व्यू देने का इंविटेशन मिला वो वहाँ गए और फॉरण सिलेक्ट हो गए अब राहूल ने एक्चुली कभी मैकड़ॉल्स से कुछ खाया नहीं था सो इस दिन पहली बार उन्हें वहाँ से एक बगर ओडर किया उन्हें प्राइस बहुत महंगा लगा एक छोटे से बगर का शुरू शुरू में उन्हें सबसे बड़ी प्राब्लम यह आई कि कस्टमर्स बहुत कम आते थे क्योंकि बहुत अच्छी क्वालिटी और प्राइस के बाद भी जादतर लोगों को उनके बगर के बारे में पता ही नहीं चल पा रहा था तब उन्हें समझ में आया कि मार्केटिंग कितनी जरूरी होती है तो उन्हें डबल महनत करके अब खुद मार्केटिंग करना भी स्टार्ट किया सोशल मीडिया और अलग जगा पे अलग अफस के साथ जो कुछ महीने करने के बद फाइनली थोड़े ज़ादा लोग हर दिन उनके शौप में आने लगे पर जैसे ही लोग ज़ादा आने लगे नई प्रॉबलम हुई नई प्रॉबलम यह हुई कि राउल हर काम खुद अकेले नहीं कर पा रहे थे जैसे कि पैसे लेना देना, फ्रेश बगर्स बनाते रहना, साफ सफाई रखना, एक्सेक्टरा, एक्सेक्टरा तो फाइनली फिर उन्होंने हिसाब किताब करके प्रॉफिट को समझते हुए एक आदमी को हायर किया अपने काम में हाथ बटाने के लिए उन्हें लगा ये करने से सब ठीक हो जाएगा, बट चीजे ठीक होने के बजाए और complicated हो गई क्योंकि उन्हें ने जिस आदमी को हायर किया था, वो काफी lazy था और बहुत महनच से अच्छे से सिखाने के बाद भी, वो time to time बहुत खराब बगर बना के customers को देने लगता था, और सफाई भी नहीं रखता था, राहूल तब counter पे बैठते थे, accounting, marketing, customer से deal करना और भी दूसरे काम करते हुए, इसलिए उस पे हमेशे इतना ध्यान नहीं रख पाते थे, जिसकी वज़े से ये हुआ कि low quality taste मिलने की वज़ा से लोग complaint करने लगे, और ये सब देखकर राहूल ने फिर उस काम वाले को निकाल दिया, और वोपस सब खुद हैंडल करने लगे, अब अगीन थोड़े ही टाइम में उनने समझ आया कि वो अकेले नहीं कर सकते सारे काम, सो अगीन उन्होंने एक आदमी को जॉब पे रखा, जो फाइनली एक जाए, लॉस और कर्जे में आने लगे थे, जो फाइनली फिर उनके रेश्टारन को बंद करने का रीजन बन गया, कुछ ऐसी ही टाइप की बहुत सी अलग-अलग प्रॉब्लम्स आती है, एक सकस्फुल बिजनस क्रेट करते टाइम, जिसकी वज़ा से जाद अदर बिजनस फेल हो जाते हैं, इन फेक्ट एक रिस्ट से पता चला है कि आज दुनिया भर की इंफोर्मेशन होने के बाद भी हर 10 में से 8 बिजनस फेल हो जाते हैं, और वो भी बस स्टार्टिंग के 18 मन्स में ही, और यह हाई नंबर्स ओफ फेलियर ऐसे ही नहीं है, बल्कि इनकी पीछ बिजनस चलाना और एक अच्छा टेक्नीशन होना इन दोन में जमीन आस्मान का फर्क होता है, और था बोलते हैं कि किसी भी बिजनस को सक्सेस तक पहुचाने के लिए, ओनर में तीन क्वालिटीज होना ज़रूरी है, यह तीन लोग होने चाहिए बिजनस में, फर्स्ट एक एक अंट्रपरनर, सेकंड एक मैनेजर, और थर्ड एक टेक्नीशन, अंट्रपरनर उसे बोलते हैं जो कंपनी को विजन देता है, बड़े गोल्स डिसाइड करता है, प्लैंस बनाता है, बिजनस के फ्यूचर के बारे में सोचता है, और कंपनी को चार्ज रखता है, जो सार और में रखने की जिम्मेदारी रखता है, जिससे की consistent effective outcome मिलते रहते हैं काम करते करते, मैनेजर की quality या इनसान कंपनी के past को समझते हुए actions लेता है, और last third quality या इनसान होते हैं technician, technician उसे बोलते हैं जो बिजनस का main काम समलता है, example, राहुल के business में burger बनाना technician का काम था, अगर क quality तो अच्छी थी, बट उनकी ये गलत फैमी थी कि burger बनाना आता है, मतब technician quality अच्छी है, तो burger बेचने का business करना भी easy होगा, क्योंकि बनाना और बेचना दोनों बहुत अलग चीज होती है, successful business create करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि business में एक entrepreneur, एक manager और एक technician हो at least, या ऐसा owner हो जिसमें तीनो quality हो, जो राहूल और जादतर failing business owners में नहीं देखने मिलती, राहूल की तरह normal business start करने वाले लोग यही गलती करते हैं, कि वो technical skills को ही सब कुछ समझते हैं, अगर percentage वाज बोले तो, जादतर failing business owners के numbers कुछ ऐसे दिखेंगे, 70% technician, 20% manager, और बस 10% entrepreneur quality, जबकि बड़ी phase of business, कोई भी business usually 3 phase में बहुत बड़ा बन पाता है, जिसमें से पहला stage होता है, infancy stage, जादतर business इसी stage से start होते हैं, जहां पूरा business वैसे चलता है, जैसा owner की मर्जी होती है, ना कि वैसा जैसा business के लिए best होगा, इस stage में usually owner सब काम अकेले खुदी करता है, example, राहूल ने जब अ entrepreneur, technician और सब खुदी थे, और ऐसे ही जादतर लोगों के लिए होता है, फिर सब कुछ सही चला, तो आता है second, adolescent stage, ये stage तब आता है, जब business थोड़ा grow होने लगता है, और owner को समझ आता है, कि उसका अकेले इस business को चलाना possible नहीं है, यहां वो दूसरे लोगों को hire करते हैं, या partner बनाते हैं, business आगे बढ़ाने के लिए, example, राहूल ने जब एक आदमी को hire किया, तब वो इस stage में आ गए थे, सब ठीक था, लेकिन problem इसके बाद हुई, क्योंकि देखो, इस stage में आने के बाद लोगों को usually 3 outcome मिलते हैं, पहला, back to stage 1, जब owner अपने काम दूसरों को देने लग जैसे कि राहूल के साथ हुआ, so वो पहला option, वो अपस stage 1 पे आ जाते हैं, और अकेली काम करने लगते हैं, जो actual में सही option नहीं होता, दूसरा outcome यह होता है, कि company बहुत ज़्यादा जल्दी grow होने लगती है, जिससे owner और employee दोना handle नहीं कर पाते, और चीज़े out of control हो जाती है, जो business को डुबा देती है, और last तीसरा outcome ऐसा होता है कि, पूरा business एक बड़ी जग बन जाता है, जहां हर दिन उन्हें बहुत ज़्यादा महनद करनी पड़ती है, उसे stable रखने के लिए, और जिसकी वज़े से वो कुछ enjoy नहीं कर पाते, ना अपने business को next level पे लापाते हैं, अ आपको भी multi million या billion dollar business create करने हैं, तो आपको अपने business को इसी level पे लाना होगा, और इस level पे लाने के लिए आपको कुछ points follow करने होंगे, जैसे कि, number one, think as a franchise, जाधर दर लोग जब as a technician business start करते हैं, तब वो बहुत short term सोचके business start करते हैं, उन्हें पता नहीं होता कि exactly वो अपने business क दो-तीन साल बाद कहा लेके जाना चाहते हैं, वो बस यह सोच रहे होते हैं, कि कैसे भी उनको खूब सारे customers मिले, जिसे वो खूब सारे पैसे कमा सके, जो चीज उन्हें जल्दी आगे बढ़ने नहीं देती, क्योंकि एक बड़ा business create करना है, तो आपको starting से ही ऐसा सोचना च बलकि उनके systems उनने इतने अच्छे और simple बनाए है, कि कल को एक बिना experience का college student भी Mac में काम करके उनकी store को चला सकता है, और बहुत expert smart लोगों की हमेशा need नहीं होती हर वक्त, यह होता है एक बहुत अच्छा system बनाने का कमाल, जो franchising के लिए बहुत जरूरी होता है, एक बड़ी Infancy stage में होता है, तब owner वो खास इंसान होता है, जिस पर सब depend करता है, अगर owner ने काम करना बंद कर दिया, तो पूरा business बंद हो जाएगा, जबकि adolescent stage में उनके कुछ employees या partner वो खास लोग बन जाते हैं, अब देखो, बहुत से लोग सोचेंगे start से system बनाना possible नहीं होता या ऐसा scale हो सका, इसलिए आप भी start से ही अपने business को franchise model जैसा system dependent बनाने का सोचो और कोशिश करो, हाँ आपको सोड़ा dependent होना पड़ेगा लोगों उपर, पर aim ये रखो कि आप business system dependent बनाओ, ना कि people dependent, नमबर 3, work on the business, अगर आप अपने उपर business को depend कर आओगे, तो आप फिर अपने लिए business नहीं, बलकि एक और जदा महनत वाली job बना रहे हो, business start करने का reason ये होता है, कि आप एक अच्छी lifestyle क्रेट कर सको अपने लिए, ना कि एक ऐसी मुश्किल job, जिसके लिए आपको अपनी पूरी life लगाना पड़े, इस बुक का सबसे बड़ा core principle यही है, कि you should not work in the business, but on the business, मतल आप पर या किसी भी एक इंसान पर depend हुए, यह थे कुछ principle एक बहुत amazing book, The E-Meet Revisited by Michael Gerber से, अगर आपको business create करने में, या बड़ा business बनाने में जरा भी interest है, तो आपको यह book जरूर पढ़नी चाहिए, यह one of the best book है business category में, अगर आप इस book को खरीदना चाहते हो, तो आप description में चाहते,